चलिए तो आज हम लोग सीखेंगे भारतीय संविधान से संबंधित परीक्षा में पूछे गए कुछ प्रश्न और जो बार बार पूछे भी जाते हैं। इससे पहले हमने सेट एक से लेकर के सेट पाँच तक का वीडियो अपलोड कर दिया है। अगर आपने सेट एक से लेकर के सेट पाँच तक का वीडियो नहीं देखा है तो सबसे पहले आप सेट एक से लेकर पाँच तक का वीडियो देख लें। ये हमारा सेट नंबर छः का वीडियो है। तो चलिए हम स्टार्ट करते हैं प्रश्न संख्या एक। प्रश्न संख्या एक में क्या कह रहा है, संविधान सभा का अस्थायी अध्यक्ष कौन था? तो संविधान संविधान सभा का अस्थायी अध्यक्ष डॉक्टर राजेंद्र प्रसाद थे। प्रश्न संख्या दो, मौलिक अधिकार कितने हैं? तो मौलिक अधिकार छह है। प्रश्न संख्या तीन, संविधान में कितने मूल कर्तव्यों का उल्लेख किया गया है? तो संविधान में टोटल ग्यारह मूल कर्तव्यों का उल्लेख किया गया है। प्रश्न संख्या चार, संघीय कार्यपालिका की शक्ति किसमें निहित है? तो संघीय कार्यपालिका की शक्ति राष्ट्रपति में निहित है। प्रश्न संख्या पांच, संविधान के गठन की मांग सर्वप्रथम अठारह सौ पंचानवे में किस व्यक्ति ने की थी? तो बाल गंगाधर तिलक ने। प्रश्न संख्या छह, संविधान सभा में किस देशी रियासत के प्रतिनिधि ने भाग नहीं लिया था? तो हैदराबाद। प्रश्न संख्या सात, संविधान की प्रारूप समिति के समक्ष प्रस्तावना का प्रस्ताव किसने रखा था? तो जवाहरलाल नेहरू ने। प्रश्न संख्या आठ, भारतीय संविधान कितने भागों में विभाजित है? तो भारतीय संविधान 22 भागों में विभाजित है। प्रश्न संख्या नौ, संविधान की आत्मा किसे कहा गया है? तो संविधान की आत्मा प्रस्तावना को कहा गया है। प्रश्न संख्या दस, भाषा के आधार पर पहला कौन सा राज्य गठित किया गया है? तो आंध्र प्रदेश। प्रश्न संख्या ग्यारह, दादर और नगर हवेली भारत में शामिल करने से पूर्व किसके उपनिवेश है? तो पुर्तगाल। प्रश्न संख्या बारह, संविधान सभा का अस्थायी अध्यक्ष कौन था? तो संविधान सभा का अस्थायी अध्यक्ष डॉक्टर सच्चिदानंद सिन्हा थे। प्रश्न संख्या तेरह, संविधान सभा की प्रारूप समिति के अध्यक्ष कौन थे? तो डॉक्टर भीमराव अंबेडकर। प्रश्न संख्या चौदह, संविधान सभा में देशी रियासतों के कितने प्रतिनिधि थे? सत्तर। प्रश्न संख्या पंद्रह, विदेशी नागरिकों को भारत की नागरिकता प्रदान करने की आवश्यक शर्त क्या है? तो दस वर्ष तक भारत में निवास करना। प्रश्न संख्या सोलह, भारत में किस राज्य के लोगों को दोहरी नागरिकता प्राप्त है? तो जम्मू एवं कश्मीर।
प्रश्न संख्या सत्रह, बी आर अंबेडकर कहाँ से संविधान सभा में निर्वाचित हुए? तो बंगाल से। प्रश्न संख्या अठारह, संविधान सभा का संवैधानिक सलाहकार किसे नियुक्त किया गया था? तो बी एन राव को। प्रश्न संख्या उन्नीस, और ये हमारा आखिरी प्रश्न है, संविधान सभा की प्रारूप समिति का गठन कब हुआ था? तो 29 अगस्त उन्नीस सौ सैंतालीस ईस्वी को। इसी के साथ हम आज का वीडियो समाप्त करते हैं और आगे हम सेट नंबर सात का वीडियो बहुत जल्दी ला रहे हैं। चलिए, अगर आपको मेरा वीडियो पसंद आया तो आप इसे लाइक कर दें, कुछ कमेंट करके कुछ पूछना चाहते हैं तो पूछ सकते हैं। अगर आपने अभी तक मेरे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है, सबसे पहले आप मेरे चैनल को सब्सक्राइब कर दें। Thank you so much.